हाय फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी तरफ से गणेश चतुर्थी की हार्दिक अनंत शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, आज गणेश चतुर्थी है तो भगवान गणपति का जो प्रिय भोग है मोदक, वो तो बनाना बनता ही है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी विदाउट फायर सिर्फ पाँच रुपये में पाँच मिनट में मोदक बनाना, वो भी बिल्कुल सरल तरीके से। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर लिए हैं पार्ले जी बिस्किट, क्योंकि जो पार्ले जी बिस्किट है वो हर जगह अवेलेबल होता है, इसलिए मैंने पार्ले जी बिस्किटों का यूज़ किया है। आपके अगर दूसरे बिस्कुट अच्छे लगते हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने देखिए पार्ले जी बिस्किट ले लिए हैं और अब हम इन जो बिस्किट हैं इनको तोड़ लेंगे। तो यहाँ फ्रेंड्स जो बिस्किट है उन्हें मैं हाथ से ही तोड़ रही हूँ। आप पे जैसे भी छोटे बड़े ये टूटे आप इन्हें तोड़ लीजिएगा। और यहाँ देखिए हमारे जो बिस्किट हैं वो टूट चुके हैं। और अब मैंने यहाँ पर लिया है एक मिक्सी का जार। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि जो बिस्किट हमने तोड़े हैं उन्हें हम ट्रांसफ़र करेंगे इस जार में। तो यहाँ मैंने ये जार में ट्रांसफ़र कर लिए हैं, देखिए। अब हमें इसको बनाना है हमें फ़ाइन पाउडर। तो जल्दी से हम इसका फ़ाइन पाउडर बना लेते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ढक्कन हम खोलकर देखते हैं और चम्मच से इसे चलाते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल ये फ़ाइन पाउडर बन चुका है। आप चाहें तो इसे छान सकते हैं। और यहाँ पर ये बिल्कुल फ़ाइन पाउडर था तो मैंने नहीं छाना है और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है फ्रेंड। और ये देखिए अब मैंने लिए है पाउडर शुगर। तो यहाँ पर मैं जो हम स्पून यूज़ में लेते हैं राइस वगैरह खाने के लिए, वो मैंने टू टेबल स्पून ही लिया है। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि पार्ले जी बिस्किट पहले से ही थोड़ा ज़्यादा मीठा होता है तो मैंने सिर्फ टू स्पून ही शुगर इसमें डाला है। अगर आप कोई दूसरा बिस्किट यूज़ में लेते हैं और आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो और भी शुगर इसमें डा ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ली है थोड़ी दूध की मलाई, उसे थोड़ा मिक्स कर लिया है जिससे कि उसके जो दाने हैं वो ख़त्म हो जाए। और यहाँ मैं इसे डाल रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने थ्री स्पून इसे डाल दिया है और बाकी का जो थोड़ा बचा है बाउल में वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और अब हम इसे फिर से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इसका जो एक डो तैयार करना है तो ये चम्मच से अच्छी तरह मिक्स नहीं होगा। तो अब मैं हाथ से इसे मिक्स करूँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको ये काफ़ी सूखा सूखा नज़र आ रहा है, पर जब अब मैं इसे हाथ से मिला रही हूँ तो ये थोड़ा काफ़ी गीला है और हमें इसका डो बनाना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी गीला हो गया ना ये। अगर आपको लगता है कि आपका जो डो है मोदक का वो थोड़ा सूखा है, ड्राई ड्राई है, तो आप उसमें थोड़ा थोड़ा और जो है दूध की मलाई या दूध ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमें एकदम चिकना बनाना है फ्रेंड्स, और मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी थी, मेरा सिर्फ जो मैंने मलाई डाली थी उसी में हो गया था। और ये देखिए एकदम चिकना बनाना है हमें। तो ये देखिए एकदम चिकना डो बन चुका है। ये हमारा जो बाउल है वो भी एकदम चिकना हो गया है। और मैं इसे थोड़ा सा और चिकना बना रही हूँ हाथ से। और ये मेरे हाथ देखिए इस पर काफ़ी चिकना हो गया है। और ये देखिए डो भी काफ़ी चमक मार रहा है। तो हमें ऐसा ही डो चाहिए। तो हमारा डो बिल्कुल तैयार है। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं हम मोदक। तो यहाँ फ्रेंड्स देखिए मैंने भरावन के लिए ये सामग्री ही मेरे पास अवेलेबल थी तो मैंने ये ले लिए हैं। जो भी आपके पास हो, कोई भी ड्राई फ्रूट्स हों या आप कुछ और भी भरना चाहते हैं, आप चाहें तो इसमें जो कोकोनट है उसे कद्दूकस करके उसे भर सकते हैं या और भी जो आप भरना चाहते हैं वो भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने एक लोई ले ली है, उसे गोल गोल जैसे हम आटे की लोइयाँ बनाते हैं चपाती की, वो ले ली है और अंगूठे की सहायता से इसे ऐसे कर लिया है और इसमें जो भरावन है वो मैं भर रही हूँ। तो यहाँ मैंने इसको भर लिया है और इसे हाथ से हम ऐसे करेंगे तीनों उंगलियों की सहायता से। तो यहाँ पर पहले आप इसे ऐसे कर लीजिए और आप चाहें तो इसे लोई की तरह गोल कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा लंबा करके इसमें हम ऐसे तीनों उंगलियों और अंगूठों की सहायता से मोदक का इसमें शेप दे देंगे फ्रेंड्स, क्योंकि हर इंसान के पास जो है मोदक का मोल्ड अवेलेबल नहीं होता है। तो यहाँ मैं आपको हाथ से ही बता रही हूँ कैसे मोदक बनाए जाते हैं। तो ये फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल हमारी जो मोदक है वो तैयार है और कितनी अच्छी लग रही है ना, है ना, बिल्कुल एकदम चिकनी और बाजार जैसी मोदक। तो फ्रेंड्स अब हम इसे प्लेट में रख लेते हैं। तो ये देखिए हमारी जो मोदक है वो तैयार हो गई है। तो ऐसे ही मैंने यहाँ दूसरा मोदक भी तैयार कर रही हूँ और ये देखिए बहुत इजी है फ्रेंड्स, आराम से बन जाता है। तो हम जल्दी से जो सारी मोदकें हैं उन्हें तैयार कर लेते हैं। और फ्रेंड्स ये देखिए ये टूथपिक है और टूथपिक से भी हम इसे डिज़ाइन दे देते हैं क्योंकि डिज़ाइन से थोड़ा अच्छा लगेगा बाज़ार की तरह। तो ये देखिए इस पे जो डिज़ाइन है वो बन चुके हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं हमारे ये मोदक। तो जल्दी से हमारे जो मोदक हैं वो हमने तैयार कर लिए हैं। और फ्रेंड्स देखिए मैंने इस पर थोड़ी केसर और बादाम लगा दिया है, तो ये कितने अच्छे लग रहे हैं। हो गया ना बिल्कुल तैयार, आप एंजॉय कीजिए।